हेलो दोस्तों, बेसिक इलेक्ट्रिकल चैनल के अंदर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो को बनाने का जो मेरा मकसद है वो आपको ये बताना है कि सिंगल फेस का अल्टरनेटर हो या फिर थ्री फेस का अल्टरनेटर हो, अल्टरनेटर के आर्मेचर के स्लिप रिंगों पर हमेशा एसी वोल्टेज ही आती है। जी हाँ, मैं ये कहना चाहता हूँ कि अल्टरनेटर के, चाहे वो सिंगल फेस का अल्टरनेटर हो या फिर थ्री फेस का अल्टरनेटर हो, अल्टरनेटर के आर्मेचर के स्लिप रिंग हमेशा ही एसी वोल्टेज बनाकर देते हैं, वो कभी भी न्यूट्रल नहीं बनाते। जी हाँ, सिंगल फेस का अल्टरनेटर हो या थ्री फेस का अल्टरनेटर हो, वो कभी भी न्यूट्रल नहीं बनाते। न्यूट्रल को बनाने के लिए हमें अलग से एक सर्किट बनाना पड़ता है। और अब बात आती है डायोड की। आखिर अल्टरनेटर के ऊपर डायोड को क्यों लगाया जाता है? क्या ये एसी को डीसी में बदलने के ही काम आते हैं या इसके अलावा इसका कुछ और भी काम होता है? ठीक इसी प्रकार अल्टरनेटर के ऊपर चोक को लगाया जाता है, जिसे हम ट्रांसफार्मर भी कह देते हैं। क्या इस ट्रांसफार्मर को अल्टरनेटर के करंट को बढ़ाने के लिए ही लगाया जाता है या इसके अलावा इसका कुछ और भी काम होता है? और अब बात आती है एवीआर की। क्या एवीआर एक डीसी वोल्टेज को कंट्रोल करने के ही काम आता है? इसके अलावा इसका और भी क्या काम होता है? तो बात करेंगे कि अल्टरनेटर के आर्मेचर के स्लिप रिंगों पर हमेशा ही एसी वोल्टेज आउट होती है, वो कभी भी न्यूट्रल नहीं बनाता। अब मैं आपको सबूत देता हूँ इस वीडियो के ज़रिए। अब मैं आपको सबूत देता हूँ। मैंने क्या किया है, इस सिंगल फेस के अल्टरनेटर के आर्मेचर के स्लिप रिंगों से दोनों तारें उठाकर डायरेक्ट ब्रिज रेक्टिफायर पर लगा दी है। अब मेरे पास ये एक क्लब मीटर है जिसे मैंने एसी वोल्टेज चेक करने के मोड पर लगाया है। इस मीटर की काली तार को मैंने अर्थ के साथ जोड़ दिया है। देखिए आप मीटर के अंदर, जी हाँ, 80 वोल्टेज एसी आए हुए हैं। और अब मैं अल्टरनेटर के आर्मेचर के स्लिप रिंगों पर डायरेक्ट ही वोल्टेज चेक करता हूँ। देखिए, ये पहले मैंने एक स्लिप रिंग पर ही मीटर की तार लगाई है और आप मीटर के अंदर भी देख सकते हैं। ये देखिए, ठीक इतनी ही वोल्टेज दूसरे स्लिप रिंग पर भी आ रही है। ये देखिए, आप इसके अंदर देखिए, जी हाँ, बिल्कुल सेम वोल्टेज आई हुई है। ये वोल्टेज ड्रॉप होकर इतनी रह गई है। और एक और मैं आपको सबूत देता हूँ, मेरे पास ये टेस्टर है, मैं दोनों तारों पर आपको टेस्टर लगा कर दिखाता हूँ। ये देखिए मेरा टेस्टर, देखिए यहाँ पर ही ऑन हो रहा है। ये देखिए, और अब मैं दूसरी तार पर भी लगा रहा हूँ। ये देखिए, ये alternator के स्लिप रिंगों से जो आउट हुई हैं दो तारें, उन पर टेस्टर लगाकर आपको चेक करके बता रहा हूँ कि दोनों स्लिप रिंगों पर एसी वोल्टेज ही आउट हो रही है। और अब मैं आपको बताता हूँ, देखिए कि जो ये ब्रिज रेक्टिफायर है, ये इस समय डीसी वोल्टेज कितनी बना रहा है। मैं मीटर की तार को लगा देता हूँ। जी हाँ, देखिए अच्छी तरह से पहले मैं इसको लगा देता हूँ। 215 वोल्टेज, जी हाँ, ये डीसी के डीसी वोल्टेज हैं। लीजिए, इस चित्र के अंदर मैं आपको अब ये बताऊंगा कि मैंने किस प्रकार कनेक्शन किए थे सिंगल फेस के alternator के, जब मैंने आर्मेचर के दोनों स्लिप रिंगों पर फेस को चेक किया था। तो करना क्या है, मैं आपको दिखा रहा हूं कि इसके अंदर alternator के जो फील्ड पर मोटी तार से alternator के फील्ड को वाइंड किया जाता है, उन दो तारों को तो बिल्कुल ओपन कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद alternator के फील्ड पर जो पतली तार से alternator के फील्ड को वाइंड किया जाता है, ठीक है, उन दो पतली तारों को alternator के डायोड पर लगा दीजिए, क्योंकि कनेक्शन भी ठीक ऐसे ही होते हैं जो ब्रिज रेक्टिफायर बनाया गया होता है। जी हाँ, उसके बाद alternator के स्लिप रिंगों से तार उठाकर दोनों डायोड पर लगा दीजिए, जैसे कि इस चित्र के अंदर दिखाया गया है। अब मैं जैसे ही इंजन को स्टार्ट करता हूँ, इंजन alternator के आर्मेचर को घुमाता है और इस दौरान अगर आप alternator के आर्मेचर के स्लिप रिंगों पर चेक करेंगे तो आपको दोनों स्लिप रिंगों पर फेस दिखाई देगा। और या फिर आप alternator के दोनों स्लिप रिंगों की तारों को डायोड से हटा दीजिए और डायोड पर जो हमारी मेन सप्लाई होती है 230 वोल्ट एसी वो लगा दीजिए। अब डायोड क्या करेंगे, ये ब्रिज रेक्टिफाइड डीसी वोल्टेज बनाकर, जी हाँ, इस पतली तार पर दे देगा, जिससे alternator के फील्ड पर मैग्नेट बनना शुरू हो जाएगा। अब अगर आप alternator के इंजन को स्टार्ट करते हैं और alternator का आर्मेचर घूमता है, तब भी alternator के दोनों स्लिप रिंगों पर फेस आएगा। और अब बात आती है कि alternator अगर एसी वोल्टेज ही बनाकर देता है तो फिर neutral कहाँ से आ जाता है, neutral को कैसे हम बनाते हैं, ये आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताता हूँ। इस चित्र के अंदर सिंगल फेस के alternator के आर्मेचर को दिखाया गया है। सबसे पहले मैं आपको इसे समझा देता हूँ, फिर आपको थ्री फेस के alternator के आर्मेचर भी neutral कैसे बना देता है वो भी आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो जो सिंगल फेस के alternator का आर्मेचर है उसके दोनों स्लिप रिंगों पर एसी वोल्टेज आती है, neutral वो नहीं बनाता है। लेकिन जो एसी वोल्टेज ये बनाता है वो कुछ इस प्रकार बनाता है। एक नंबर के स्लिप रिंग को मैंने ए से दर्शाया है और दो नंबर के स्लिप रिंग को मैंने बी से दर्शाया है। आप देख सकते हैं कि ए पर जिस दौरान फेस होगा उसी समय बी स्लिप रिंग पर neutral होगा। ये कुछ इस प्रकार एसी वोल्टेज बनती है। जी हाँ, ए पर फेस होगा तो बी पर neutral होगा। लेकिन अगर मैं बी पर डायोड को लगा देता हूँ कुछ इस तरह कि डायोड का कैथोड का सिरा स्लिप रिंग के बी की तरफ अगर मैं लगा दूं तो आपको पता है कि क्या होगा। ए पर तो फेस आ रहा है और neutral आ रहा है, यानी कि एसी वोल्टेज के अंदर आपको पता है कि कभी पॉजिटिव कभी नेगेटिव, यानी कि एक साइकिल में कभी फेस कभी neutral होता है। और बी के अंदर भी एसी वोल्टेज आ रही है, लेकिन डायोड को मैंने कैसे लगाया है कि इसके कैथोड का सिरा स्लिप रिंग के बी की तरफ लगाया है, जिससे क्या होगा कि जब बी पर neutral का साइकिल आएगा, नेगेटिव का साइकिल आएगा, तो इस डायोड का क्या काम होता है, अगर इसके एनोड पर पॉजिटिव देंगे तो ये आगे पॉजिटिव को कैथोड की तरफ जाने देगा। ठीक इसी प्रकार डायोड के अगर कैथोड पर नेगेटिव हम देंगे तो ये एनोड की तरफ नेगेटिव को जाने देगा। तो अब क्या हो रहा है कि साइकिल का जैसे ही नेगेटिव आया है तो इस डायोड ने इस डायोड के कैथोड पर नेगेटिव आते ही ये एनोड की तरफ नेगेटिव को जाने देगा, जिससे हमें neutral प्राप्त होता है। तो उम्मीद है कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि डायोड को alternator पर सिर्फ एसी को डीसी में बदलने के लिए भी नहीं लगाया जाता। जी हाँ, इसका एक काम और भी होता है, alternator से neutral को प्राप्त करना। दोस्तों, सिंगल फेस के alternator के फील्ड पर एक मोटी तार से भी फील्ड को वाइंड किया जाता है, उसको डायोड की सीरीज में लगाया जाता है, यानी कि लोड की सीरीज में लगाया जाता है, और ठीक डायोड भी लोड की सीरीज में ही लगे होते हैं। वो कुछ इस प्रकार होते हैं, आप इसके अंदर देख सकते हैं। alternator के आर्मेचर के स्लिप रिंग से एक तो तार डायरेक्ट बाहर चली जाती है, लोड पर चली जाती है, जैसे इसके अंदर 100 वाट के बल्ब पर लगी हुई है, लेकिन दूसरे स्लिप रिंग से तार उठाकर डायोड के अंदर जाती है और डायोड पर जैसे ही जाती है तो डायोड क्या करता है, ये एसी वोल्टेज के जो फेस होता है यानी कि जो पॉजिटिव होता है उसको वो जाने नहीं देता, क्योंकि डायोड का कैथोड का सिरा हमने इस स्लिप रिंग की तरफ किया हुआ है। तो डायोड का क्या काम होता है, अगर इसके कैथोड पर नेगेटिव जाएगा तभी ये एनोड की तरफ नेगेटिव को जाने देगा। अगर इस कैथोड पर हम पॉजिटिव वोल्टेज देंगे तो ये एनोड की तरफ पॉजिटिव को नहीं जाने देगा। तो होता क्या है, स्लिप रिंग में से जब भी पॉजिटिव का साइकिल आता है ये उसको नहीं जाने देता। जब नेगेटिव का साइकिल आता है तो नेगेटिव इस डायोड में से होकर, इस मोटी तार में से होकर जो alternator के फील्ड पर मोटी तार से उस फील्ड को वाइंड किया जाता है, ठीक है, उसमें से होकर फिर दूसरे डायोड में जाता है। उस डायोड का सिरा भी कैथोड का सिरा इस मोटी तार की तरफ किया होता है और ठीक वैसे ही कि डायोड के कैथोड पर नेगेटिव जैसे ही जाएगा, ये डायोड अपने एनोड पर नेगेटिव वोल्ट को जाने देगा, यानी कि neutral बनाकर इसने दे दिया है इस सौ वाट के बल्ब को। अब neutral ये डायोड बनाकर इसे दे भी रहे हैं और दूसरे स्लिप रिंग से फेस मिल भी रहा है। जैसे जैसे हम इस सौ वाट के बल्बों की संख्या बढ़ाते चले जाएंगे, वैसे वैसे ही इस मोटी तार के अंदर जो कि alternator के फील्ड पर फील्ड पर जो मोटी तार से फील्ड को वाइंड किया जाता है, उसके अंदर भी मैग्नेट उतना ज़्यादा ही बढ़ना शुरू हो जाएगा। देखिए, हमें neutral भी मिल रहा है और alternator के फील्ड का मैग्नेट भी उतना ही ज़्यादा बढ़ता चला जा रहा है। और अब बात करते हैं थ्री फेस के alternator के आर्मेचर की, आखिर वो neutral कैसे बनाता है। मेरे पास तीन बल्ब हैं सौ सौ वाट के और हर एक बल्ब 230 वोल्ट का है, ठीक है। इन तीनों बल्बों के कनेक्शन ठीक इस प्रकार अगर हम करेंगे, ठीक है, और इस साइड मैं इसे तीन फेस देता हूँ, देखिए आर वाई बी, ठीक है, और इस साइड मैं तीनों तारों को आपस में मिला देता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर मुझे neutral मिल जाएगा। जी हाँ, और यहाँ पर आर वाई बी तीनों फेस देने पर तीनों बल्ब ऑन हो जाएंगे, अपनी पूरी रोशनी में तीनों बल्ब ऑन हो जाएंगे और हमें यहाँ पर neutral मिल जाएगा। ठीक इसी प्रकार मेरे पास एक स्टार डेल्टा स्टार्टर की मोटर है। स्टार डेल्टा स्टार्टर की मोटर में से हमेशा छः तारें बाहर आई होती हैं और इस मोटर को अगर मैंने स्टार में चलाना है तो उसके लिए हम क्या करते हैं, हम मोटर की तीनों तारों को आपस में मिला देते हैं और बची तीनों तारों पर हम तीनों फेस देते हैं आर वाई बी, ठीक है। तीनों फेस इस पर जब जाएंगे तो ये मोटर स्टार में चलेगी और जो तीन तारें आपस में मिली हुई हैं वहाँ पर हमको neutral प्राप्त होगा। जी हाँ, तो ठीक इसी प्रकार थ्री फेस के alternator के आर्मेचर की वाइंडिंग के कनेक्शन ऐसे ही होते हैं। जी हाँ, ये देखिए, यहाँ की तार यहाँ पर स्लिप रिंग से जुड़ी हुई है और एक तार यहाँ पर स्लिप रिंग के साथ जुड़ी हुई है और उसके बाद जो तीसरी तार है वो यहाँ पर जुड़ी हुई है। उसके बाद ये तीनों तारें लास्ट में यहाँ पर जहाँ पर जुड़ जाएंगी वो हमें neutral हमें बनाकर दे देंगी और वही तार उठाकर हमें, जी हाँ, जो चौथा स्लिप रिंग होता है वहाँ से हमें neutral प्राप्त होता है। बाकी तीनों स्लिप रिंगों पर आर वाई बी तीन फेस हमें मिलते हैं। उम्मीद है दोस्तों कि आपको मेरी ये वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी और आपको मेरे इस कछुए की कसम है कि प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। ओके बाय दोस्तों।